कि अगर गलती होती है तो आपका बेटा आपका भाई समझ का हमें माप कीजिए तीन तारीक को अपने वेड़ का सई इस्तेमाल करते हुए कि अगर गुलबरगा आई है तो गुलबरगा पहली मरताबा नहीं आई है मजलिस इत्हाद المस्लिमीन पिहार को फते करकर आई है। मसल्मानों के खुख के लिए बात करते हैं उनकी हुखुक दिलाने के लिए बात करते हैं तो आप के और मेरे हुखुक और इजद दिलाने की बात करने के लिए मजलिस इतिहाद अलमस्लिमीन एक ऐसी वाह जमात है जो आपकी और मेरी हुखुक की बात करती है जो काम कर सकते हैं आप उनको वोट देना पांस साल जो वोट लेकर घर बैटे उनको वोट नहीं दीजिए मैं जानता हूं कि मुहम्मद अजीम साहब घर घर आएंगे मेरा एक ओट बैडिस्टर असदोदी नवेसी साहब की ताकत में और उनके हांसलों में इजाफा करेगा इसलिए इजाफा करेगा कि हम अगर आपके दर्पे आके अगर ओट नहीं मांगींगे तो किस के पास जाएंगे आज तमाम लोग के खाहिदीन आएंगे जो अपने आपको सेकुलर कहने वाले आपकी चौकट की धूल कुछ आखिए वगर फैसला आपको करना है ये सोचके उठीए आज के मुनसम मुतहद होके उठीए कि आज हिंदोस्तान के हालत आपके सामने हैं आज तरह तरह के खल्म हम पे हो रहे हैं अगर हम या मुतहद और मुनसम नहीं होंगे ये एक और चौराहें पर धेर कर तक्रीर की जाती है तो हमारे मसाहिल का हल नहीं ह हमारे मसाइल का हल अजीम शेख जब मुटखिब होके जब आईवान बल्लिया में जाएंगे तो हमारे मसाइल का हमारे एरिये की डॉल्लमेंट का काँ होगा तो तीन तारिख के दिन बतंग कोड़ दीजे बारिस चरह सतोदी नवेसी साब की खियादत को मजबूस करिए एक एक ओट का इस्तेमाल करिए अगर कोई सोच रहे के मेरे एक ओट से क्या होगा नए आपका एक ओट हिंदुस्तान की ताखत में मुसल्मानों की ताखत में जब पर करेगा मैं एक शेर कहते हुए मैं अपनी बात को खतम करता हूँ के जमाने भर में बड़ी घर की शान बेकी से महता रहता है दिल का जहां बेकी से जरूरी ये नहीं के बेटों से नाम रोशन हो मेरे नभी का चला खानदान बेकी से मेरे नभी का चला खानदान बेकी से तीन तारिख के दिन अपने के कोट का इस्तेमाल करिए और बुज़े तिहाद मुस्लिम का इंक्याज निशान पतंग है पतंग को ओड़ दीजिए मैरे सबस्दों दीन वेसी साथ के हाथ मजबूत कीजिए क्या तुरे दीन वेसी साथ है दर अबाद की असंभली में अगर कहते है तो केशियार बाद के चीजिए मिनिस्टर को करना पड़ता है लेकिन वे सब कुछ छोड़कर आपके दर्मियान में क्या ओर रहे है कांची चीज उनकाप के दर्मियान में ठीच कर लेकर आ रही है तो यही चीज है जो रसुल आला सुने दाओं की उम्मती है कि क्या गुलवगा की सर्दमीन पर मेरी प्यारी माँ और मेरी बहनों कि चाते हो कि जिससनदघी को तुम ने कुगार कर दुनिया से आरहे हो तुम आने वाणी नस्रों को उस्टी खूड़कर चले जाओगे कि तुम चाते हो कि तुमारे बच्चि भी छोटे खोटे कारवाज तक होटलों में काम करते होए यह भी जिन्दगी गुजारे भेला बंदी दिखा कर जिंदगी हुजारे, पंचर जोर कर जिंदगी हुजारे, क्या मेरी प्यारी माओं तुम नहीं चाती कि तुम्हारे बच्छे डॉक्टर बने, अच्छे दाजीर बने, अच्छे दुकांदार, अच्छे बिजिसमें बने, अच्छे वकील बने, आपके नमाइंदों को जिता कर वहां पर एवनों में वेजोगे। याद रखो हिंदोस्तान एक जमूरी मिल्ख है और जमूरी अतिव मरसी के सुने जाती है जिसके पास सियासी ताकत को आज हिंदोस्तान के विरकाप्परस्टों के पास में स्यासी ताकत आ चुकी है उसी लिए तो पुरे हिंदोस्तान में दन नाते होए घूम रहे है अगर तुम गापिर रहोगे और फैस्ता दीन तारीख के दिन नहीं लोगे तो याद रखो ये दुन्या तुम्हे कभी माफ नहीं करेगी ये आने वाजी नस्ते तुम्हे याद करेगी कि एक मौका तुम्हारे पास में था यहां पर अज़त दीन और ऐसी आकर पसीने में लबा लब होकर आपको समझा रहे थे ये हिद्रबाद के कॉर्पेटर्स आपके दस तक देकर आपके दर्वादों पर चीख कर कहरें बिर्त मुत्विद हो जाओ साथ दे दो ये बात याद रखो मेरे भाई मेरे प्यारी बेहनों आज फैस्दा लेने का वक्त है ये जागने का वक्त है खुदाना खास्ता इस ते इससे बुरे हालात आ जाए इसने समयो अरेजी साथ की आवाज पर लब्बै कहो दीन तारी के दिन अपने घरों से निकल कर फैस ला लो कि हमको किसी की बात में नहीं आना पतंग के निशान परोट लेना है